हेलो फ्रेंड, आपके अपने YouTube channel Abhay Singh fearless world में स्वागत है। और आज हम लोग जानने वाले हैं NEBOSH international general certificate in occupational safety and health unit GC two, यानी कि ये सेकेंड पेपर है जिसमें हम लोग सिक्स एलिमेंट पढ़ रहे हैं। ऑलरेडी फिफ्थ एलिमेंट कंप्लीट कर चुके हैं और अभी हम सिक्स में मस्क्यूलोस्केलेटल हेल्थ के बारे में जानेंगे। यानी कि इसमें जनरली जॉइंट वगैरह से रिलेटेड होगा, back pain, जितनी भी हड्डी है उसके रिलेटेड इसमें सारी बातें होंगी। तो आइए जानते हैं कि इसमें हम लोग क्या-क्या सीखेंगे, लर्निंग ऑब्जेक्टिव क्या है इस पूरे एलिमेंट का। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि describe work processes and practices that may give rise to work related upper limb disorder, यानी कि कौन सा ऐसा प्रोसेस है, कौन सा ऐसा प्रैक्टिस है जिससे कि हमें डिसऑर्डर आता है, यानी कि पेन आता है, प्रॉब्लम आता है। एंड अप्रोप्रिएट कंट्रोल मेजर, साथ में हम किस तरह का व्यवस्था वहाँ पे करें साइट पे, या किस तरह का हम पोस्चर लें ताकि वहाँ पे कंट्रोल मेजर, ताकि इस तरह का डिसऑर्डर न हो। तो describe the hazard and control measure which should be considered when assessing risk from the manual handling activity. ठीक है, तो ये भी हम उसके हजार्ड एंड कंट्रोल मेजर देखेंगे। जब मैनुअल हैंडलिंग करते हैं तब भी हमारे रीढ़ की हड्डी और जॉइंट वगैरह पे इसका असर पड़ता है। तो उस, उस समय कौन सा आ, क्या कंसिडर करें एसेस रिस्क करने के लिए, यानी कि रिस्क को आंकने के लिए, नापने के लिए किस तरह का कि कौन कौन सा पॉइंट कंसिडर करेंगे वो देखेंगे। और नेक्स्ट है describe the hazard and control associated with the load handling equipment, यानी कि मैनुअल हैंडलिंग के साथ साथ जो लोड हैंडलिंग इक्विपमेंट है, जैसे ट्रॉली हो गया या जो भी हैंडलिंग के लिए यूज़ करते हैं <clears throat> हाइड्रा, क्रेन जो भी है, तो उसमें क्या खतरे होते हैं और उससे कैसे बचे, और साथ में रिक्वायरमेंट्स फॉर लिफ्टिंग ऑपरेशन और उसकी क्या रिक्वायरमेंट अगर हम लिफ्टिंग करने जा रहे हैं। ये थ्री क्वेश्चन जो है ना इसमें पूरे में क्लियर करेंगे। ये हमारा लर्निंग ऑब्जेक्टिव है। अगर आप पूरे एलिमेंट का वीडियो देखते हैं ये तीनों क्वेश्चन आपका क्लियर हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट से। फर्स्ट एलिमेंट है सिक्स पॉइंट, एलिमेंट का सब एलिमेंट यानी कि सिक्स पॉइंट वन है, इसमें तीन पॉइंट होंगे, सिक्स पॉइंट वन और six point two and six point three. तो तीनों, तो अभी सिक्स पॉइंट वन देखते हैं, work related upper limb disorder, यानी कि अपर मतलब समझ रहे हैं ना, कमर से ऊपर कोई प्रॉब्लम है, अपर लिम्ब जैसे हैंड हो गया, इसमें आइए देखते हैं कि musculoskeletal disorder and work related upper limb disorder में मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर होता क्या है। तो एक collection of injury to the skeleton skeletal system, यानी कि हमारा जो कंकाल तंत्र है, जो हड्डियों का ढांचा है, उसमें किसी तरह का इंजुरी होता है, and the soft tissue associated with the system. आप जानते हैं कि जब दो हड्डी जहाँ पे मिलती है वहाँ पे उसको ज्वाइंट में सॉफ्ट टिश्यू हेल्प करता है, तो उससे कोई उसमें किसी तरह की प्रॉब्लम हो, यानी कि soft associated with the soft tissue with the system, तो इसमें हम लोग मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर बोलते हैं इसको, यानी कि हड्डी में और साथ में उसको जोड़ने वाले जो सॉफ्ट टिश्यूज़ हैं उसमें कुछ प्रॉब्लम हो तो एमएसडी बोलेंगे, और इसको शॉर्ट में एमएसडी आगे हम बोलेंगे, तो आप कंफ्यूज नहीं होना, उसका मतलब होता है मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर। सेकेंड जो है back injuries and back pain. Back injury में क्या होगा, बैक मसल स्ट्रेन, यानी कि थोड़ा फैल जाएगा, स्ट्रेन होगा, ठीक है ना। Ligament damage and disc injury, आप लिगामेंट जानते ही होंगे, जब रीढ़ की हड्डी आप जानते हैं छोटे छोटे हड्डियों से मिलके बना हुआ है, तो इसमें टिश्यू रहते हैं जो इसको जोड़ते हैं, तो उसको हम लोग लिगामेंट बोलते हैं, और इसमें डिस्क लगा रहता है, उसको हम लोग डिस्क, अगर किसी तरह का डिस्क क्रैक होता है तो इस तरह का डिस्क इंजुरी हम बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है work related upper limb disorder, WRULD बोलते हैं शॉर्ट में।
कार्पेल टनल सिंड्रोम में क्या होता है कि कोई अगर नर्व दब दब जाता है ना तो हाथ में झिनझिनी सुन्न हो जाता है, इसको बोलते हैं कार्पेल टनल सिंड्रोम। और टेनोसिनोवाइटिस में क्या होता है कि भी उस तरह का स्वेलिंग आ जाता है, खासकर कलाई वगैरह में, उंगली वगैरह में फूल जाता है जब हम कंटिन्यू कंप्यूटर का यूज़ करते हैं, टाइपिंग करते हैं।
Chronic soft tissue soft tissue injury, जैसे कि associated with the sitting, standing and kneeling for long period of time. तो जब हम बैठते हैं लंबे समय तक, खड़ा होते हैं, घुटने के बल होते हैं लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम, तब जाके ये सॉफ्ट टिश्यू अदर जो होगा हम देखेंगे। इसमें ये सारा चीज़ जो है ना हम देखेंगे work work related upper limb disorder में। तो आइए देखते हैं कि हाई रिस्क एक्टिविटी या रिपीटेटिव ऑपरेशन, ये सारा जो ऊपर मैंने बताया प्रॉब्लम, ये किसके कारण होता है, हमारे साइटों पे कौन सा ऐसा काम है जिसमें इस तरह का प्रॉब्लम होने का चांस रहता है। तो जितने भी हाई रिस्क एक्टिविटी यानी कि रिपीटेटिव जो एक्टिविटी है ना, जिसको बार बार एक ही पोजीशन में करते हैं, आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ अगर एक बार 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 एक ही जैसा किया जाए ना तो प्रॉब्लम होने लगता है, क्योंकि एक ही पार्ट पे जोड़ पड़ता है, एक ही तरह के जैसे आप लंबे समय तक लिखते हैं रिपीटेटिव, तो हाथ दर्द करने लगता है। लंबे समय तक आप किसी सीमेंट के बैग को उठा के रख रहे हैं, एक जगह से उठा रहे हैं दूसरी जगह रख रहे हैं, तो इस तरह का एक ही पोस्चर हो जाता है उसमें। आइए देखते हैं कि repetitive activities that involve significant risk, जो भी रिपीटेटिव मूवमेंट करता है ना उसको सिग्निफिकेंट रिस्क रहता है, ज़्यादा रिस्क रहता है क्या होने का, तो मस्क्यूलोस्केलेटल डिसऑर्डर, यानी कि मसल और स्केलेटन का जो मिला हुआ यहाँ रूप है ना, यानी कि हड्डी और जो मसल जो जुड़े हुए हैं इसमें प्रॉब्लम होता है। तो डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट, जैसा कि आप देख रहे हैं ना, ये डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट है, यानी कि कोई भी इक्विपमेंट जैसा जिसमें डिस्प्ले लगा हो, जिसको हम देखते हैं, और ये आदमी इस पे काम कर रहा है, एक ही पोस्चर पे बैठा रहेगा, कीबोर्ड एक ही पोस्ट, एक ही जैसा, एक ही जगह पे कीबोर्ड चलाते रहेगा पूरे दिन भर, तो क्या है ना, उंगलियों में back pain, कमर दर्द, यहाँ तक कि, अ, रीढ़ की हड्डी में दर्द, ये सब प्रॉब्लम होने लगता है। जैसे कीबोर्ड ऑपरेशन है, उंगलियों में दर्द होने लगेगा, या आपकी जो कलाई है उसमें दर्द होने लगेगा। और उसके बाद factory assembly for a small component, और जब आप देखे होंगे कि जहाँ पे, अ, फैक्ट्री असेंबलिंग होता है वहाँ पे स्मॉल कंपोनेंट को हम लोग क्या करते हैं, जोड़ते हैं, और इन सब जोड़ने में एक ही काम करते हैं, जैसे नट बोल्ट लगा रहे हैं तो दिन भर नट बोल्ट ही लगा रहे हैं, तो प्रॉब्लम होता है। उसके बाद सुपर मार्केट चेकआउट ऑपरेशन, तो <clears throat> जैसा आप देखा होगा सुपर मार्केट में एक आदमी, अ, कंप्यूटर के पास रहता है और जितने लोग सामान खरीद के लाते हैं वो आदमी उस, आ, उसका लिस्ट बनाता है और देता है, नेक्स्ट लिस्ट बनाता है, नेक्स्ट देता है, यानी कि उसको कंप्यूटर से बिल बना के देता है। तो इस तरह का आप देख रहे हैं चेकआउट में एक ही मोमेंट दिन भर हो रहा है, एक ही जैसा, तो ये भी एक परेशानी है। ब्रिक लेइंग, जो हम, अ, ब्रिक ले करते हैं, यानी कि ईंटा बिछाते हैं, आप देखें पूरे स-, अ, अ, समय ब्रिक लेइंग एक ही जैसा कर रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, यानी कि ये भी क्या हो गया, रिपीटेटिव, यानी कि वो बार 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 रिपीट हो रहा है, तो ये भी जो है ब्रिक लेइंग एक रिपीटेटिव मोमेंट है और इसका सिग्निफिकेंट रिस्क है। आइए देखते हैं कि मस्क्यूलोस्केलेटल डिसऑर्डर रिस्क फैक्टर, क्यों ये प्रॉब्लम होता है, क्या क्या रिस्क फैक्टर है। तो एक तो रिस्क फैक्टर है टास्क फैक्टर, यानी कि हमारा काम जिम्मेदार होता है इस तरह का डिसऑर्डर होने में, और दूसरा है इक्विपमेंट फैक्टर, और तीसरा है इन्वायरमेंटल फैक्टर। तो ये तीन फैक्टर हैं जो कि आपको back pain इस तरह का प्रॉब्लम करता है, यानी कि मस्क्यूलोस्केलेटल डिसऑर्डर आता है। जैसे टास्क में क्या क्या होगा, रिपीटेशन, आप एक ही काम को बार बार कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया। फोर्स, ज़्यादा फोर्स लगाए कोई काम कर रहे हैं तो आपके बॉडी पे स्ट्रेस, मतलब उस हड्डी पे स्ट्रेस स्ट्रेन आएगा, मसल पे भी स्ट्रेस स्ट्रेन आएगा, जिसके चलते पोस्चर, मान लेते हैं कि आप सही पोस्चर में नहीं काम कर रहे हैं, मान लें वेल्डिंग कर रहे हैं और आपके ऊपर, आपके सिर के ऊपर वेल्डिंग करना है, आप कंटिन्यू सिर उठा के वेल्डिंग कर रहे हैं, या आप देखे होंगे गाड़ी के नीचे जब मेंटेनेंस करते हैं ना तो गाड़ी के नीचे घुस के आदमी ऐसे पोजीशन लेता है, बड़ी मुश्किल होता है। तो ट्विस्टिंग है, बार बार आप कोई सामान उठा रहे हैं, कमर को ट्विस्ट कर रहे हैं और रख रहे हैं, तो कमर को ट्विस्ट कर रहे हैं, रख रहे हैं, और वहाँ रेस्ट नहीं मिल रहा है आपको, यानी कि आप खड़े होके पूरे आठ घंटे काम कर रहे हैं, जब भी आप खड़ा होंगे क्या होगा, पैर दर्द करने लगता है, कुछ रेस्ट बैठने का जगह नहीं है। आप देखेंगे खासकर असेंबलिंग लाइन वगैरह में लोग खड़े होकर दिन भर काम करते हैं, बैठने का वहाँ रेस्ट नहीं है थोड़ा। तो ये सब आ, आप नहीं, ये सब अगर आपको वर्क में है तो ये एक फैक्टर है जो कि Musculoskeletal डिसऑर्डर क्रिएट करता है। और साथ में डिज़ाइन, अगर मशीन का डिज़ाइन अच्छा नहीं है, बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन है, बहुत ज़्यादा ऐसा डिज़ाइन है कि आपको बहुत झुक के काम करना पड़ेगा, डिस्प्ले स्क्रीन इसका ऐसा है कि आपको मतलब सिर उठा के हमेशा देखना है, आप ऐसे कंट्रोल उसके यहाँ पे है जहाँ आप एकदम पूरे एक्सेस नहीं है, आपको पूरे मतलब जोड़ लगा के ऊपर आपके हाइट से ज़्यादा है, इस तरह का जो है एडजस्टेबिलिटी उसमें नहीं है। आप मतलब एक ही पोस्चर पोस्चर में हैं तो आप पूरे दिन वैसे ही रहेंगे, उसमें एडजस्ट करने का कोई नहीं। जैसे आप देखेंगे कि जो हम कुर्सी वगैरह आजकल जो आया है डिज़ाइन, तो उसमें क्या कर सकते हैं आप, उसका पीछे का एडजस्ट कर सकते हैं, ये हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। तो एडजस्टेबल होने से क्या होता है, ये रिस्क कम हो जाता है। इन्वायरमेंटल फैक्टर क्या होता है, जैसे लाइटिंग, यानी कि लाइट नहीं है तो आपके आंखों पे जोड़ पड़ रहा है, ग्लेयर ज़्यादा है यानी कि ज़्यादा चमक रहा है कोई चीज़, तब भी आपको आंख जो है दर्द करने लगेगा। अदर फैक्टर्स हैं, टेम्परेचर वगैरह नहीं है तब भी उसका, यानी कि ये तीनों फैक्टर हैं जो कि इफेक्ट करता है मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर में। आइए देखते हैं matching the work place to individual. अब अगर बात आई, अगर ये डिसऑर्डर ना हो तो हम क्या करते हैं, मैच करते हैं एक आदमी जो काम कर रहा है वर्क प्लेस पे और इसका इंडिविजुअल से। तो इंडिविजुअल दोनों अगर मैच कर गया, मतलब कि क्या है, अब दोनों खुशी से रहेंगे, यानी कि वर्क प्लेस तो है ही खुशी से पहले से ही, यानी कि वो आदमी भी अब अच्छे से काम करेगा वहाँ पे, क्योंकि उसके अनुसार सारा चीज़ हो गया, अब मैच हो गया, वो जैसा चाहता था, जितनी हाइट चाहता था, जितना लाइट चाहता था, जिस तरह का कंट्रोल चाहता था, सब हो गया। तो इसमें देखेंगे कि इर्गोनॉमिक, इसको बोलते हैं इर्गोनॉमिक, यानी कि मैच करवाना आपका work place to individual need को मैच कराना ही इर्गोनॉमिक्स बोलते हैं। और is concerned with the interaction between the people and, ये इंटरेक्शन है, को मैच करवाता है किसके बीच में, तो पीपुल जो वहाँ पे काम कर रहे हैं और साथ में टूल के साथ, इक्विपमेंट के साथ, यानी जैसा वो चाह रहा है उस तरह का मैचिंग हो रहा है दैट दे आर यूजिंग. और पीपुल फिर मैच कर रहा है वर्क प्लेस इन्वायरमेंट के साथ, और पीपुल मैच कर रहा है किसके साथ, ऑर्गेनाइजेशन फैक्टर के साथ। अगर ये मैचिंग है पीपुल के साथ ये सब चीज़, यानी कि वहाँ इर्गोनॉमिकली डिजाइंड सब कुछ है और उस तरह का डिसऑर्डर होने का चांस नहीं रहेगा। तो एक typical example display screen equipment जो है, रिस्क क्या होता है, जैसे कि आप देख रहे हैं कोई लैपटॉप यूज़ कर रहा है, अगर लंबे समय तक आप लैपटॉप को यूज़ करें इस तरह से तो क्या होगा, कमर में दर्द हो जाएगा, ये हाथ में यहाँ पे दर्द हो जाएगा, ये कंधे में यहाँ दर्द हो जाएगा। तो इस तरह का क्या होता है, work related upper limb disorder, back pain हो जाएगा, आई स्ट्रेन होगा, आंख दर्द करने लगता है। आप देखना लंबे समय तक कंप्यूटर का यूज़ करोगे, मोबाइल यूज़ करोगे ना, आंख दर्द करने लगता है, और फटीग यानी कि थकान होगा, और स्ट्रेस आएगा, बॉडी पे स्ट्रेस आएगा और आप अच्छा फील नहीं करोगे। तो इस तरह से जो है आप देख रहे हैं कि इससे क्या रिस्क है। और एक ग्रुप एक्सरसाइज है जो कि आपके लिए है कि what aspect of display screen equipment work station would you need to consider to carry out risk assessment, ठीक है ना। तो क्या एस्पेक्ट चाहिए, तो इसको हम लोग देखते हैं। तो इसके क्या एस्पेक्ट है देखिए, तो the work, work station, display screen, lighting, noise, leg, leg room चाहिए, window, software, keyboard, work surface, work chair, the job, special need. इस तरह का आप देख रहे हैं कि यहाँ पे हिंट दिया हुआ है, मैंने आपको बताया। और आइए देखते हैं द कंट्रोल मेजर, इसके क्या-क्या कंट्रोल मेजर हैं। अ, अगर हमको, अ, work related upper limb disorder या वर्क <clears throat> musculoskeletal disorder से बचना है तो सबसे पहले क्या होना चाहिए, <clears throat> वर्क स्टेशन असेसमेंट करना है कि कहाँ कहाँ ऐसा प्रॉब्लम है जो मैंने आपको पहले बताया, कहाँ रिपीटेटिव काम होगा, कहाँ एडजस्ट करने का हो सकता है। तो ये चीज़ जो है आपको यहाँ पे क्लियर करना है। सेकेंड जो है provide basic display screen equipment, work station equipment to minimise the standard, minimum standard, sorry, जो मिनिमम स्टैंडर्ड है उसके अनुसार जो है वहाँ पे डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट को का डिजाइन होना चाहिए, उस तरह का वर्क स्टेशन पे होना चाहिए, जैसे उसका डिस्प्ले एडजस्ट किया जा सके, हाइट एडजस्ट किया जा सके, इस तरह की उसको व्यवस्था होनी चाहिए वहाँ। और plan the work routine, work routine को प्लान करना है, जैसे कि कोई आदमी दो घंटा काम करेगा तो फिफ्टीन मिनट्स रेस्ट करेगा, ऐसा थोड़ा घूम के आएगा बाहर। अगर इस डिस्प्ले स्क्रीन पे काम कर रहा है तो रिपीटेटिव है तो वहाँ हर दो घंटे पे वहाँ पे पीपल चेंज होंगे, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह का होगा वहाँ पे, फ्रीक्वेंट ब्रेक लेगा वो, थोड़ा दूसरे दूसरे कामों को बदल लेंगे दो घंटे के बाद, तो क्या होगा, रिपीटेटिव नहीं होगा इस तरह का।
तो ये है प्रोवाइड फ्री आई साइट टेस्ट, साथ में जो डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट उनका आंख फ्री में टेस्ट होगा और स्पेक्टिकल्स चश्मे दिए जाएंगे उसके लिए ताकि उनके आंख पे ज़्यादा जोर ना पड़े, इफ़ रिक्वायर्ड ज़रूरी हो तो। और साथ में provide information and training on, उनको इन्फॉर्मेशन और ट्रेनिंग भी देना है किसके बारे में, तो क्या रिस्क है अगर आप इस पोस्चर में बैठते हैं तो, प्रिवेंटिंग मेजर क्या होंगे अगर आप इससे बचना है तो आप क्या करेंगे उनको बताएंगे। और साथ में ergonomic use of the work station, और इर्गोनॉमिक क्या होता है और इर्गोनॉमिकली कैसे यूज़ करेंगे अपने वर्क स्टेशन को ताकि आप लंबे समय तक काम कर पाएँ। इन सब बातों को एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देना है ताकि वो समझ पाएँ कि अगर हम इस पोस्चर में लंबे समय तक बैठते हैं तो हमें back pain होगा, ये ये प्रॉब्लम होगा, इसलिए वो खुद सतर्क होकर बैठेंगे। तो आइए देखते हैं यहाँ पे द कंट्रोल मेजर। जैसे आप देख रहे हैं कि ये डिस्प्ले, डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट है, ये डिस्प्ले है किसी कंप्यूटर का, और इसमें आप देख रहे हैं कि <clears throat> ये, ये पॉइंट है जहाँ जोड़ पड़ता है। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं ये चीज़ आँख के एकदम सामने हो डिस्प्ले, ठीक है। ये यहाँ पे जोड़ पड़ता है कमर के, कमर पे, इसलिए इसको देखो फ्लेक्सिबल बनाया गया है ताकि एक पोस्चर बना रहा के आदमी एडजस्ट करेगा, ठीक है ना। यहाँ पे, अ, पूरी स्मूथली डिजाइन किया गया है। ये 90 डिग्री पे होना चाहिए ताकि इस हा-, इसके हाथ पे जोड़ ना हो, ठीक है। उसके बाद ये हाइट जो है ना वो प्रॉपर होना चाहिए। हाइट तो एडजस्ट भी किया जाए, हर आदमी छोटा बड़ा होता है, उसके लिए इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ एडजस्ट करने के लिए बना हुआ है। ये यहाँ पे देख रहे हैं ये 90 डिग्री पे होना चाहिए ये वाला पोजीशन, और ये फुट रेस्ट है तो यहाँ पे स्ट्रेस नहीं आएगा यहाँ की हड्डियों पे। और तो ये सारा चीज़ आप देख रहे हैं ना, ये 6 नंबर आप देख रहे हैं कि यहाँ आप देखेंगे अगर नॉर्मल अगर आप यूज़ कर रहे हैं ना तो यहाँ पे गैप नहीं रहता है, तो जो इस तरह का है वहाँ पे नीचे गैप रहता है ताकि आपका पैर पूरी तरह से इसके अंदर आ जाए और आप इसमें फिट तरीके से बैठ पाएँ। तो ये कुछ पॉइंट है, देखिए इर्गोनॉमिकली डिजाइन किया गया है ये पूरे वर्क स्टेशन को, तो इस तरह का होना चाहिए। The control measures additional point क्या होंगे आइए देखते हैं। डेस्क लेआउट अच्छे से होना चाहिए, डॉक्यूमेंट होल्डर रहे तो आदमी क्या है बगल में रहेगा तुरंत उठा लेगा, नहीं तो बार बार दूर जाना पड़ेगा। वर्क प्लेस लाइटिंग प्रॉपर हो तो आंख पे जोड़ नहीं पड़ेगा। टेलीफोनिक हेडसेट हो, बार बार हम टेलीफोन उठाते हैं कान में लगाते हैं तो इससे क्या होता है आप देखे होंगे लंबे समय तक जब फ़ोन से बात करेंगे ना हाथ में दर्द हो जाता है। तो आजकल ईयरफोन, ईयर प्लग इस तरह का कंसेप्ट आया है जिससे कि आज हेडसेट का कंसेप्ट आया है जिससे कि आदमी कान में लगा लेता है, फ्रीली घूमते रहता है और इससे ज़्यादा उसके हाथों पे जोड़ नहीं पड़ता है। स्पेसिफिक मेजर फॉर लैपटॉप्स, जब आप लैपटॉप का यूज़ कर रहे हैं ना तो ज़्यादा प्रॉब्लम होता है क्योंकि वो लैपटॉप आप पैर के ऊपर रखते हैं, पोजीशन अच्छा नहीं रहता है, ज़्यादा समय आप लैपटॉप यूज नहीं कर सकते, इसीलिए तो डेस्कटॉप का कंसेप्ट है ताकि डेस्कटॉप पर ही आज कोई आदमी लंबे समय तक काम कर सकता है। तो ये क्या होता है, short duration of work only use किया जाना चाहिए। पूरे 8 घंटे के लिए किसी को लैपटॉप यूज़ करने दिया नहीं जाना चाहिए क्योंकि ये उस, उसके लिए डिजाइन नहीं है कि कोई आदमी लंबे समय तक यूज़ करे, क्योंकि उसको पैर पर रखना होता है, पोस्चर गलत होता है।
और साथ में डॉकिंग स्टेशन, डॉकिंग स्टेशन क्या होता है कि जैसे लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं आप और आपको लेके भी जाना है और उसको एज ए डेस्कटॉप भी यूज़ करना है, तो उसके लिए कुछ एडिशनल इक्विपमेंट आते हैं जिसको आप लैपटॉप यहाँ रखें, तुरंत इससे जोड़ दिए, काम किए और ये सारा प्रिंटर वोटर कनेक्ट है इससे, आप डेस्कटॉप को लेके फिर लैपटॉप को लेके फिर चले गए, यानी कि आप शॉर्ट ड्यूरेशन का भी काम किए और यहाँ पे आए तो एज ए डेस्कटॉप भी इसको यूज़ किए। तो एक डॉकिंग स्टेशन का भी यूज़ कर सकते हैं। ब्रेक, जब भी इस तरह का होना फ्रीक्वेंट ब्रेक होना चाहिए, एवरी वन आवर पे कुछ समय आदमी बाहर चला गया, थोड़ा घूम के आया, थोड़ा कुछ नाश्ता पानी किया, है ना, तो इस तरह से ब्रेक है। आई टेस्ट, इसका आई टेस्ट होना चाहिए और उसके लिए अगर कुछ प्रॉब्लम है तो रिक्वायर्ड हो तो स्पेक्टिकल्स भी प्रोवाइड किया जाना चाहिए ताकि जो है आँख पे जोड़ न पड़े और आँख खराब ना हो। तो डिस्प्ले स्क्रीन इक्विपमेंट का क्या कंट्रोल मेजर है, तो जब आप देखे होंगे बहुत सारे कंप्यूटर ऑफिस में यूज़ ही होता है, तो वर्क स्टेशन का असेसमेंट होना चाहिए, वहाँ पता करना जो जो मैंने बताया ना फैक्टर, वो सारी चीज़ कंसिडर किया जाना चाहिए ऊपर का, और असेसमेंट करना चाहिए कहाँ कहाँ खतरा है। जैसे आप रिस्क असेसमेंट करते हैं ना, उस तरह का असेसमेंट करना है। और provide basic display screen equipment, work station equipment to minimise minimum standard, और, और प्लान द वर्क रूटीन, और <clears throat> प्रोवाइड फ्री आई साइट टेस्ट देना चाहिए, स्पेक्टिकल प्रोवाइड करना चाहिए, प्रोवाइड इंफॉर्मेशन रिस्क और preventive measures, ergonomic use for work station. और एंड ऑफ द मॉड्यूल हमने इसमें आपके लिए Question है, आप इसको करेंगे, जैसे कि what factor increase the risk of musculoskeletal injury, कौन सा फैक्टर है जो मस्कुलोस्केलेटल इंजरी को बढ़ावा देता है। तो इस Question को आप रिप्लाई देंगे। यहाँ पे मेरे पास वो, वो आंसर भी है, जैसे रिपीटेशन जो है ना, रिपीटेशन बढ़ावा देता है, फोर्स है, पोस्चर है, मैंने आपको बताया ना, ट्विस्टिंग है, और आप रेस्ट है यहाँ पे। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि सेकंड Question है what health effect can rise arise due to the use of display screen equipment, क्या क्या हेल्थ इफेक्ट आएगा, तो WRULD यानी कि work related upper limb disorder होगा, आई स्ट्रेन होगा, back pain होगा, फटीग होगा, स्ट्रेस होगा, ये सब प्रॉब्लम होगा। सेकेंड लास्ट Question है what control measure should be implemented to reduce the risk of display screen equipment injury and be not the content of the. तो <clears throat> इस तरह देख रहे हैं कैरी आउट, मैंने आपको लास्ट में ही बताया carry out work assessment of the user, आप यहाँ से देख सकते हैं, provide basic display screen equipment standard, plan the user work routine और प्रोवाइड ये, और साथ में इंफॉर्मेशन इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये चीज़ें जो है तीनों Question का रिप्लाई हुआ। तो इस मॉड्यूल में इतना ही। Thanks, thanks for watching. Next module है मैनुअल हैंडलिंग, और आप कंटिन्यू वॉच करिए मैनुअल हैंडलिंग, जिससे कि आपका पूरा का पूरा एलिमेंट कंप्लीट हो जाए। थैंक्स।